हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं सीडीएसएल के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर थ्री एफ वाई ट्वेंटी का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को जरूर से एंड तक देखते रहना। सीडीएसएल की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स है वो यहाँ पर लैक्स के अंदर बताई गई है। कंसोलिडेटेड रिजल्ट है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट को कंपेयर करेंगे। ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिल जाता है। कंपनी की इनकम की बात करें, revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर sixteen, sixteen thousand eighty seven point forty five lakh rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। बाकी पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी कंपनी की इनकम कम होती हुई नजर आ रही है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो cost of employ cost and अलग अलग यहाँ पर कॉस्ट को मिलाकर कंपनी का टोटल एक्सपेंस यहाँ पर या टोटल कॉस्ट यहाँ पर देखने को मिलता है six thousand nine ninety six point zero two lakh rupees का। जिस प्रकार से कंपनी की इनकम कम हुई है ना, वैसे कंपनी के एक्सपेंस कम होते हुए नहीं नज़र आ रहा है, बल्कि एक्सपेंस के अंदर लगातार बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से आ, आप लोग नेट प्रॉफिट देखने जाओगे तो यार कंपनी का नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर के अंदर seven thousand four hundred seventy six point ninety four lakh rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट्स लगातार कम हो रहे हैं, जो एक कंपनी के लिए बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है। बाकी इस कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर की बात करें तो वो देखने को मिलता है सेवन पॉइंट वन फोर रुपीज़ का, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की ईपीएस के अंदर लगातार गिरावट आती हुई नजर आ जाती है। ओवरऑल यहाँ पर से इस कंपनी का जो परफॉर्मेंस है सीडीएसएल का, मेरे हिसाब से तो भाई बहुत ही ज़्यादा बेकार रहा है। हो सकता है आने वाले समय में शेयर मार्केट में रिवाइवल आए तो यार ये भी कंपनी का शेयर रिवाइवल, रिवाइव होता हुआ देखने को मिले। बाकी यार एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, जब भी यहाँ पर से स्टॉक मार्केट के अंदर इंडिया के एक बुल रन आएगा, एक तेज़ी आएगी, बहुत सारे लोग यहाँ पर स्टॉक मार्केट के अंदर जुड़ेंगे, तो अब इस कंपनी के रेवेन्यूज एंड प्रॉफिट्स वापस से बढ़ते हुए नजर आएंगे। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए। देखो एक चीज़ ज़रूर से बोलूँगा, कंपनी का शेयर एक हज़ार रुपये के एक बहुत ही अच्छे सपोर्ट जोन के करीब ट्रेड हो रहा है। बहुत ज़्यादा हाई पॉसिबिलिटीज है कि यहाँ से कंपनी का शेयर बाउंस बैक लगा लेता, पर कंपनी के रिजल्ट कुछ अच्छे नहीं आए हैं, इसी वजह से पॉसिबिलिटीज़ ये ज़रूर से है कि यार कंपनी के शेयर में ब्रेकडाउन देखने को मिले। अभी यहाँ पर से इस कंपनी के शेयर में करना क्या चाहिए इसकी बात कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर कंपनी के शेयर में हर यहाँ पर लेवल्स, यहाँ पर मैंने बहुत सारे सपोर्ट लेवल्स बताए हुए हैं जहाँ पर कंपनी के शेयर में खरीदारी आ सकती है। पर मेरे को ऐसा लगता है कि यार कंपनी का शेयर एक हज़ार रुपये का जो लेवल है वो ब्रेकडाउन कर देता है। फर्दर ये कंपनी का शेयर पॉसिबिलिटीज़ ये ज़रूर से है कि यार छः पाँच सौ साठ रुपये के आसपास के लेवल्स तक यहाँ पर गिरावट दिखा सकता है।
और इससे भी नीचे जाता है तो कंपनी के शेयर में चार सौ चालीस रुपये तक की गिरावट आ सकती है, ठीक है। तो उस हिसाब से मैं तो आप लोगों को यही बोलूँगा, इस कंपनी के शेयर में यहाँ पर से जैसे गिरावट आए इस कंपनी के अंदर थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी ऐड करते रहो हर एक थोड़े बहुत सपोर्ट लेवल के ऊपर। बाकी यार ये कंपनी यहाँ पर से आप लोग सोचोगे कि मैं तो भाई एकदम बॉटम पर खरीदूंगा, बॉटम पर ये कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट करूंगा, तो ये चीज़ यहाँ पर पॉसिबल नहीं रहने वाली है। इस कंपनी के अंदर बाय ऑन डिप करके चलो, लॉन्ग टर्म के लिए ये कंपनी बढ़िया है, बाकी शॉर्ट टर्म के अंदर बहुत ज़्यादा हाई वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन। और कंपनी के शेयर में लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो भाई लॉस में कंपनी के शेयर को मत बेचना, बस इस कंपनी के शेयर में इन्वेस्टमेंट करके लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करो, थोड़ा पेशेंस रखो, अच्छा प्रॉफिट ये कंपनी के अंदर मिलेगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। बिकवाली करना चाहते हो तो ये लेवल्स भी आप लोगों को मैंने दिखा दिया, जहाँ पर उछाल आता है कंपनी के शेयर में तो बिकवाली कर सकते हो, ठीक है। चलो गुड बाय लव गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.